Welcome to next exam. आज है 10 सितंबर 2022 और 10 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी संयुक्त राष्ट्र के मानव विकास सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अभी यूनाइटेड नेशन ने 2021 का एचडीआई यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी किया है। इसमें एक सौ इक्यानवे देशों में स्विट्जरलैंड टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। स्विट्जरलैंड फर्स्ट पे है, नॉर्वे सेकंड पे है और आइसलैंड थर्ड पे है। अच्छा, इन एक सौ इक्यानवे देशों में अपना देश भारत कौन से नंबर पे है? तो अपना देश भारत एक सौ बत्तीसवें नंबर पे है। अब स्विट्जरलैंड टॉप पर है तो स्विट्जरलैंड की कैपिटल क्या है? बर्न। और स्विट्जरलैंड की करेंसी क्या है? Swiss franc. तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पाकिस्तान के लिए 450 मिलियन डॉलर के पैकेज की घोषणा की है? तो अभी अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए 450 मिलियन डॉलर के पैकेज की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। एफ सिक्सटीन लड़ाकू जेट बेड़े के रख रखाव के लिए अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए 450 मिलियन डॉलर के पैकेज की घोषणा की है। अब घोषणा अमेरिका ने की है, तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? Joe Biden. अभी अमेरिका में एक दशक के बाद पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया है। अमेरिका की सीनेट ने गन कंट्रोल विधेयक पारित किया है। आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया।
भारत, इजराइल, यूएई और यूएस ने एक नया आई टू you to समूह बनाया है और अमेरिका में निर्मित सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर ने जापान के फुगाकू को पीछे छोड़ दिया है। जापान का सुपर कंप्यूटर है फुगाकू, इसे अभी अमेरिका के फ्रंटियर ने पीछे छोड़ दिया है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, जिसमें से वज्र प्रहार अभी हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने किस राज्य में बैंक ऑन व्हील्स का अनावरण किया है? तो अभी एचडीएफसी बैंक ने अपने ग्रामीण बैंक व्यवसाय के लिए अहमदाबाद के पास कोटेश्वर गांव में बैंक ऑन व्हील्स का अनावरण किया। तो ये गुजरात में अहमदाबाद के पास किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब एचडीएफसी बैंक, तो एचडीएफसी बैंक की स्थापना कब हुई? 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? शशिधर जगदीशन। कौन है? शशिधर जगदीशन। अब ये गुजरात में इसका अनावरण हुआ है, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात की गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। गुजरात में सरदार सरोवर डैम है, गुजरात में नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खेजाड़िया लेक है। इतना आप गुजरात के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के मानव अधिकार उच्चायुक्त कौन बने हैं? तो अभी वोल्कर तुर्क संयुक्त राष्ट्र के मानव अधिकार उच्चायुक्त बने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं ऑस्ट्रिया के वोल्कर तुर्क, यही संयुक्त राष्ट्र के मानव अधिकार उच्चायुक्त बने हैं। अच्छा, अभी इंडिगो ने पीटर एल्बर्स को अपना नया सीईओ नियुक्त किया। नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। विक्रम दुरईस्वामी, इनको यूके में भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। संजय वर्मा को कनाडा में भारत के उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया। क्रेडिट सुइस के नए सीएफओ बने हैं दीक्षित जोशी। एनआईआई के निदेशक के रूप में देबाशीष मोहंती को नियुक्त किया गया। सुरक्षा बल के महानिरीक्षक के रूप में प्रवीण छाबड़ा को नियुक्त किया गया। राजेश वर्मा को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव नियुक्त किया गया है। और बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने अनुज पोद्दार को एमडी एंड सीईओ के रूप में पदोन्नत किया। ये जो अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट हुए वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पद्मश्री पुरस्कार विजेता कलाकार रामचंद्र मांझी का निधन हुआ है। तो बिहार के एक पद्मश्री पुरस्कार विजेता कलाकार थे रामचंद्र मांझी, इनका अभी निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे बिहार के सारण जिले के रामचंद्र मांझी, ये एक प्रतिष्ठित कलाकार थे, इनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और ये लौंडा नाच के लिए मशहूर थे। तो इनका नाम आप याद रखिए, इनका भी निधन हुआ है। अब ये बिहार के थे, तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? फागू चौहान। कौन है? फागू चौहान। अच्छा, बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, वाल्मीकि नेशनल पार्क ये बिहार में है। बिहार के मिथिला मखाना को अभी जीआई टैग मिला था। बिहार के शाही लीची को भी जीआई टैग मिला था। बिहार के जर्दालू आम को भी जीआई टैग मिला है। इतना बिहार के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कितने मीटर की थ्रो के साथ डायमंड लीग फाइनल का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय नीरज चोपड़ा बने हैं? कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा। अच्छा, कितने मीटर की थ्रो के साथ? तो 88.44 मीटर की थ्रो के साथ डायमंड लीग फाइनल का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय नीरज चोपड़ा बने हैं। कौन? नीरज चोपड़ा। इनका नाम आप याद रखिए और ये थ्रो भी याद रखनी है, 88.44 मीटर। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अच्छा, नीरज चोपड़ा ने इस बार के ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था। ये ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दुर्लभ बीमारियों वाले एस सी एस टी रोगियों के लिए मौद्रिक सहायता की घोषणा की है? तो ऐसे एस सी एस टी के लोग जिनको दुर्लभ बीमारियां हैं, यानी कि जिन बीमारियों के लिए बहुत बजट की आवश्यकता है, उनके लिए मौद्रिक सहायता की घोषणा कर्नाटक सरकार ने की है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए ऐसा आउटरीच के साथ समझौता किया है। एसबीआई ने स्टार्टअप के लिए समर्पित पहली शाखा बेंगलुरु में खोली है। कर्नाटक सरकार ने खिलाड़ियों को 2% आरक्षण देने की घोषणा की है। गाय गोद लेने के लिए पुण्य कोटि दत्तू योजना को शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कर्नाटक बना है। अच्छा, कर्नाटक के दो डांस फेमस हैं, यक्षगण और डोलू कुनीता। कर्नाटक का एक गांव है मट्टूर गांव, ये पूरे देश में इकलौता ऐसा गांव है जहां पे बोलचाल की भाषा में संस्कृत बोली जाती है। अच्छा, कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क, ये कर्नाटक के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री टीबी मुक्त अभियान किसने शुरू किया है? तो प्रधानमंत्री टीबी मुक्त अभियान ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ध्यान रखना, इस अभियान में प्रधानमंत्री शब्द लगा हुआ है, लेकिन इसको वर्चुअली शुरू किया है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने। टीबी उपचार से गुजर रहे लोगों को विभिन्न प्रकार की सहायता प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री टीबी मुक्त अभियान अभी वर्चुअली हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने फल्गु नदी पर भारत के सबसे लंबे रबर बाँध का उद्घाटन किया है? तो अभी बिहार के चीफ मिनिस्टर ने फल्गु नदी पर भारत के सबसे लंबे रबर बाँध का उद्घाटन किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी मैंने आपको बिहार के बारे में बताया है। बिहार की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया। फ्लिपकार्ट ने बिहार राज्य कौशल विकास मिशन के साथ समझौता किया है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार बिहार में मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का कितने वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो ब्रिटेन की महारानी थी एलिजाबेथ द्वितीय, इनका अभी छियानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये पिछले सत्तर साल से ब्रिटेन की महारानी थी और सत्तर साल में पंद्रह प्रधानमंत्री चेंज हुए हैं। ब्रिटेन में अभी नई प्रधानमंत्री कौन बनी है? लिज ट्रस। कौन बनी है? Liz Truss. अच्छा, ब्रिटेन की क्वीन एलिजाबेथ सेकंड के बारे में मैंने ये डिटेल में ऑडियो बनाया है, इस ऑडियो को आप एक बार जरूर सुनिए। क्वीन एलिजाबेथ the second के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन है मैंने सारी इस ऑडियो में बताई है और competitive exam point of view से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं मैंने सारे इसमें डिस्कस किए हैं। तो इस ऑडियो को आप जरूर सुनिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑडियो रिवीजन के नाम से एक लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इस ऑडियो को सुन सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पांचवी भारत अमेरिका समुद्री रक्षा वार्ता का आयोजन कहाँ किया गया है? तो अभी नई दिल्ली में पांचवी भारत अमेरिका समुद्री रक्षा वार्ता का आयोजन किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने छाता नाम से वर्षा जल संचय योजना शुरू की है? तो अभी उड़ीसा सरकार ने छाता नाम से वर्षा जल संचय योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है।
अभी समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया और कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण अभी उड़ीसा में किया गया। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिरमठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और उड़ीसा में चिल्का लेक है। ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। अभी यूनेस्को ने उड़ीसा के दो गांव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गांव कौन से हैं? नोलिया साही और वेंकट रायपुर। कौन से हैं? नोलिया साही और वेंकट रायपुर। अच्छा, उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस अर्थ इंडिया 2022 का खिताब किसने जीता है? तो मिस अर्थ इंडिया 2022 का खिताब अभी हिमाचल प्रदेश की बंसिका परमार ने जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं बंसिका परमार और इन्होंने ही अभी मिस अर्थ इंडिया 2022 का खिताब जीता है। अच्छा, यहाँ पे एक नाम लिखा है सिन्नी सेट्टी, इन्होंने अभी फेमिना मिस इंडिया का खिताब जीता। एक नाम ये लिखा है खुशी पटेल, इन्होंने मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने निवारक परमाणु हमले के लिए नए कानून को पारित किया है? तो अभी उत्तर कोरिया ने निवारक परमाणु हमले के लिए नए कानून को पारित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है मैप में उत्तर कोरिया यानी कि नॉर्थ कोरिया, जो आपको ऊपर दिख रहा है यही है नॉर्थ कोरिया, और जो नीचे है वो है साउथ कोरिया। नॉर्थ कोरिया की कैपिटल क्या है? प्योंगयांग। नॉर्थ कोरिया की करेंसी क्या है? नॉर्थ कोरियन वॉन। और नॉर्थ कोरिया के प्रेजेंट टाइम पे तानाशाह कौन है? Kim Jong Un. अच्छा, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ए अभियोजन पोर्टल के उपयोग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो ए अभियोजन पोर्टल के उपयोग में अभी उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। डिजिटल इंडिया मिशन के तहत ए अभियोजन पोर्टल के माध्यम से मामलों को निपटाने के मामले में उत्तर प्रदेश फर्स्ट नंबर पे है, मध्य प्रदेश सेकंड पे है और बिहार थर्ड पे है। अब उत्तर प्रदेश टॉप पर है तो यह है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है।
अभी जैसे दिल्ली में एनसीआर है, उसी तरह लखनऊ में एससीआर डेवलप किया जाएगा, स्टेट कैपिटल रीजन। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलाश और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क लखनऊ में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने अवैध शराब और नशीली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की है। वाराणसी में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन हुआ है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ समझौता किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने हर परिवार के लिए फैमिली कार्ड जारी करने की घोषणा की है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है और कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी उत्तर प्रदेश में है। तो इतना उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने रोजगार गारंटी योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो अभी राजस्थान सरकार ने रोजगार गारंटी योजना शुरू करने की घोषणा की, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 में किस देश ने सर्वाधिक भारतीय छात्रों को वीजा जारी किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.